कॉंग्रेस पार्टी बीजेपी से टक्कर नहीं ले सकते। मैं आपको गैरंटी दे के कह रहा हूँ, दोजार चॉबिस में हम बीजेपी को हरा देगे। एक कोशन है सर, जैसे कि हमारे ब्रदस ने कहा कि इंप्लामेंट का इशु है, डियालमेंटल का इशु है, यह सारे चीजे तो है सर, लेकि मेरा एक कॉशन है कि हमारे जो कॉंडरेस पार्टी की जो डॉन फाल आ रहे हैं सर, वो किस रीजन सा आ रहे हैं, जैसे कि 2014 एलेक्शन के बाद हमारा डॉन फाल कुछ ज्यादा हो रहा ह कि जाइटेन को जैसे कि BJP मेंटल का जो MP है अप लोगों ने चिता हैं सर। हमारे लिए यहाँ बहूत ही जबरदस पॉलेटेशन है, बड़ा पॉलेटेशन है, यहां पे में एक चीज़स हाडि असघारा अली कर बलाई कि हमारा जब्स जारूर कर उख़ोगाए। कि आपको अनफॉचनेटली नहीं मिला मेंडेट जो है कास बलबर ले को मिला तो यहां पर आपका एज एंडेपेंडनेंट खड़ा होना मुझे ऐसा लगता है कि आपने बीजेपी के जो सपोर्ट शायद वहां पर मुझे ऐसा लगता है कि उस वज़े से पुछ वा तो इन फ तो इसलिए अभी जो 2024 आने वाले एलेक्शन हमारे पॉलिटेशन हमारे अपने पार्टी के लिए कितना लोय है सर अगर ऐसे चीज़े रहेंगे तो हम क्या 2024 में सकता में आ सकता है कि ने इस चीज़ के बारे में सर अभी आपने बोला कॉंग्रेस पार्टी का डाउनफॉल क करनातक में किसका डाउनफॉल होगा? कॉंग्रेस पार्टी का हुआ क्या? अब आप देखना हिमाचल में किसका डाउनफॉल होगा? कॉंग्रेस पार्टी का हुआ? अभी मध्यप्रदेश में चुनाओ है, राजिस्तान में चुनाओ है, चतिसगर में चुनाओ है, ठेलंग जारा है एक सोच है और ये हिंदुस्तान के करोणों लोगों के दिल में है यह सिर्फ पॉलिटिकल पार्टी नहीं है जो हमारे कॉना इक सब्सक्राउन यह झाल शान गार्टी नहीं है जो हमता सब्सक्राइन uma 10Afterमी को आम्ठीसंटार आता है यह राज वियर फश्रे मिलें पोर समझने की कि आयारंटी के यह रहा हूं और मगर आपको एक और बात समझनी है आम तोर से क्या होता है लोग तंत्र में एक पार्टी दूसरी पार्टी से लड़ती है सही है आज हिंदुस्तान में यह नहीं हो रहा है आज बीजेपी ने हिंदुस्तान के सब इंस्टिट्यूशन को कंट्रोल कर रखा है आपको क्या लगता है कि हिंदुस्तान में free and fair मीडिया है आपको लगता है कि मीडिया हिंदुस्तान में neutral है क्या तो आपको यह समझना होगा कि बीजेपी ने हिंदुस्तान के सब इंस्टिटूशन पर आक्रमन कर रखा है चाहे वो मीडिया हो चाहे वो ब्यूरोक्रिसी हो इलेक्शन कमिशन हो जुडिशन ही हो सब पर आक्रमन कर रहे हैं अगर लेवल प्लेइंग फिल्ड होती अगर मीडिया फैर होता अगर बीजेपी इंस्टिटूशन का कभजा नहीं करती तो पिछला जुना भी नहीं जितते हैं मैं आपको गैरंटी के कह रहा हूँ कि तो आप यह बत सोचिये कि एक पुलिटिकल पार्टी दूसरी पॉलिटिकल पार्टी से लड़ रही है यह जो हो रहा है डी जेपी ने पूरे सिस्टम को गैप्चर कर रहा है लोगों को दरा रखा है इंस्सिटूशन को दबा रखा हैं तो यह दूसरी तरीकी के लड़ाई है और तब भी मैं आपसे बोल रहा हूं कि 2024 में कॉंग्रिस पार्टी और जो हमारे इंडिया